फैमिली स्वागत है आपके को नई वीडियो में। भाई crypto करेंसी जिंदाबाद, crypto market जिंदाबाद, crypto इन्वेस्टर जिंदाबाद। तो भाई बात करने वाले हैं पहले बिटकॉइन के बारे में। मार्केट की साइकोलॉजी मैं कोशिश करता हूं आपको समझाने की। वैसे अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो आपको पता तो लग ही जाएगा कि भैया मार्केट का नेक्स्ट मूवमेंट क्या हो सकता है। तो पहले स्टार्ट करते हैं। भाई बिटकॉइन का प्राइस अभी छब्बीस हज़ार आठ सौ के करीब है। मैंने कल आपको बताया था कि भाई पहले बिटकॉइन हो सकता है कि ऊपर की साइड जाए। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि भैया मार्केट में काफ़ी लोगों ने अभी बिटकॉइन को शॉर्ट करके रखा है जब से सत्ताईस हज़ार का लेवल टूटा है, है ना। अब मार्केट में क्या हुआ, दो दिन पहले हमें एक crash देखने के लिए मिला क्योंकि एक फड थी मार्केट के अंदर कि जो यूएस है, जो अमेरिका है, वो अपने बिटकॉइन सेल कर रहा है, जो कि एक फेक न्यूज़ थी, मैंने ऑलरेडी आपको बताई थी। उसकी वजह से मार्केट crash करा, लेकिन दोबारा से भैया ऊपर की साइड आ चुका है। अब देखो भाई, मुझे लगता है कि ऐसा होगा, क्यों? क्योंकि मार्केट में मैं लिक्विडिटी के ऊपर खेलता हूँ, यानी कि कहाँ लिक्विडेट हो सकते हैं लोग, कहाँ नहीं हो सकते, वो मुझे पता होता है, तो मैं आपको वही बताता हूँ। तो फिलहाल देखो भाई, जब मार्केट आपकी आठ सौ नौ सौ डॉलर फॉल करी थी ना परसों की न्यूज़ पे, तो वहाँ पर जितने भी आपके लॉन्ग वाले थे वो सारे हो गए लिक्विडेट, है ना। मान यानी कि जितने भी लॉन्ग थे उनकी सबकी पोजीशन कट गई क्योंकि मार्केट नीचे गिर गई और उनकी लिक्विडिटी जो प्राइस है वो ट्रिगर हो गया एंड दे आर गॉन, ठीक है। अब क्या है, अभी मार्केट में मैं आपको बताऊं तो ऊपर की साइड लिक्विडिटी बहुत पड़ी हुई है, अट्ठाईस हज़ार दो सौ के करीब और उनतीस हज़ार पाँच सौ के करीब, ठीक है, और अट्ठाईस हज़ार आठ सौ के करीब। तो भाई इन लेवल तक बिटकॉइन जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। इसका एक कारण है क्योंकि जो शॉर्ट वाले हैं, अगर बिटकॉइन यहाँ से नीचे चले गया तो भाई शॉर्ट वालों का प्रॉफिट क्रिएट हो जाएगा और मार्केट कभी भी प्यार से अपने टीपी अचीव करने नहीं देती। अगर बिटकॉइन प्राइस आता है आपका अट्ठाईस हज़ार दो सौ, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ, उनतीस हज़ार पाँच सौ, तो भैया वो जो शॉर्ट वाले लोग हैं ना वो हो जाएंगे लिक्विडेट, फिर मार्केट ईजिली मूव करेगी अगर नीचे की साइड भी जाना होगा। लेकिन फिलहाल मुझे लगता है कि एक साथ नीचे जानी चाहिए। एक कंडीशन होगी, अगर कोई बियरिश न्यूज़ आ गई मार्केट में तो उस कंडीशन में भाई जो मैं आपको बता रहा हूँ ये हो जाएगा आपका निल एंड वॉइड, ठीक है। मार्केट में altcoins की अगर आज हम कंडीशन देखें तो कुछ भी मोमेंटम नहीं है, altcoins भी crash करे फिर पंप कर गए, ठीक है। अब एक टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं। भाई काफ़ी मेरे भाई कह रहे हैं कि भैया हम crypto करेंसी मार्केट में कब तक डीसीए डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करें। तो भाई डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग का मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली अभी मार्केट में, गिरती हुई मार्केट में जब आप पैसा लगाते रहते हो altcoins के ऊपर, तो ये आपके पोर्टफोलियो के लिए काफ़ी लोग सोचते हैं कि भैया ये पॉजिटिव है। मेरे भाई ये पॉजिटिव नहीं है, ये नेगेटिव है। ऐसा होता है आपको मार्केट में ना कहते हैं ना कि भैया don't catch a falling knife, यानी कि ये नहीं पता कि एक ऑल्ट कॉइन का प्राइस कहाँ तक गिर सकता है, ये नहीं पता होता भाई किसी को भी, ठीक है। तो अगर सपोज करिए कोई भी ऑल्ट कॉइन है, उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, मैटिक है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, दस रुपये पे मान लो कि है, ठीक है।
दस से भाई मार्केट अगर फॉल करी तो वो छः पे भी आ सकता है, चार पे भी आ सकता है, कुछ पता नहीं है। अब दस से नौ पे आया, आपने डीसीए कर लिया, आठ पे आया आपने डीसीए कर लिया, सात पे आया आपने डीसीए कर लिया, छः पे आया डीसीए कर लिया। भाई अगर वो चार तक चले गया तो क्या आप लोग डीसीए करते रहोगे? नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपकी साइकोलॉजी वो नहीं करने देगी। आपको थोड़े टाइम बाद लगेगा कि यार भैया मैं पैसे डालता जा रहा हूँ लेकिन इसके प्राइस पे तो कोई इंपैक्ट पड़ ही नहीं रहा, मेरे जितने भी पैसे जा रहे हैं ऐसा लग रहा है मैं तो भैया कुएं के अंदर पैसे डाल रहा हूँ, कुएं के अंदर पैसे जा रहे हैं, मुझे दिख ही नहीं रहे, बढ़ते हुए मेरे पैसे बढ़ेंगे भी या नहीं भी। अब आपके दिमाग में क्या आता है कि यार जो मैंने पहले के डाले हुए हैं पहले वही रिकवर कर लेता हूँ, उसके बाद देख लूँगा, ठीक है। तो इस चक्कर में आप छोड़ देते हो ना, आप डीसीए कर पाते और मार्केट में आप ज़्यादा एक्स्ट्रा लॉस लेके जाते हो। कई बार क्या होता है मार्केट में कुछ ना करना भी एक बहुत बड़ी, एक बहुत बड़ी विनिंग पॉइंट आपका बन सकता है, ठीक है। तो मार्केट को जितना गिरना है गिरने दो, ठीक है। और जब गिरती है मार्केट तो भैया खुश हो जा करो, क्योंकि आपको ना चीप रेट में कुछ चीज़ मिलने वाली है, ठीक है। एग्जाम्पल ये एक फ़ोन है, ठीक है, बढ़िया फ़ोन है, मान लो एग्जाम्पल कोई बड़ा फ़ोन नहीं है, बढ़िया फ़ोन है ये, आपको ये फ़ोन चाहिए, ठीक है, कंडीशन सही है फ़ोन की और फीचर्स बहुत बढ़िया हैं। ये आपको मिल रहा है, ये आपको मिल रहा है लगभग, उम, अभी मिल रहा है आपको पचास हज़ार रुपये में, ठीक है। फीचर्स बहुत बेहतरीन है, कैमरा बहुत बढ़िया है। अब आप वेट कर रहे हो कि यार भाई थोड़ा टाइम रुकता हूँ, ये फ़ोन मुझे तीस पच्चीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा, फीचर्स में कुछ भी चेंज नहीं होगा, फीचर्स ऐसे रहेंगे, ठीक है। सो अगर आप वेट करोगे तो आपको बीस पच्चीस हज़ार में भी फ़ोन मिल जाएगा, आपको पचास के लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से मार्केट को कैलकुलेट किया करो। बाकी आप लोग सारे बहुत समझदार हो मेरे भाई, बहुत प्यार देते हो, इसी तरह से प्यार दीजिएगा। और, और एक और चीज़ बताता हूँ मैं, मात्र चालीस हज़ार से हम एक हज़ार सब्सक्राइबर्स दूर हैं, फैमिली मेम्बर्स दूर हैं, तो भाई सब्सक्राइब भी कर देना। और मार्केट की अपडेट मैंने ऑलरेडी आपको दे दी है। अब कौन सी altcoins आपको बाय करनी चाहिए, कौन से सेल करनी चाहिए, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और बहुत सारे वीडियो लेके आ रहा हूँ मैं स्ट्रेटजी के ऊपर। Bye, be, be safe, crypto currency जिंदाबाद, crypto market जिंदाबाद, crypto इन्वेस्टर जिंदाबाद।